Welcome students, मैं Dr Smita Sharma और मैं आपको बीएससी पार्ट सेकंड का पेपर सेकंड पढ़ा रही हूँ, जिसमें हम यूनिट फोर्थ कर रहे हैं। इस यूनिट फोर्थ के अंदर जो चैप्टर हम अभी पढ़ रहे हैं उसका नाम है स्टैंडिंग वेव्स, अप्रगामी तरंगे। अप्रगामी तरंगों के अंतर्गत हमने उसके अप्रगामी तरंगों के विभिन्न विधाओं के जो आवृत्ति के विभिन्न विधाएँ हैं उनका अध्ययन किया था। एक खिंची हुई डोरी स्ट्रेच स्ट्रिंग के अंदर मोड्स ऑफ वाइब्रेशंस हमने स्टडी करे थे और हमने किसी ऑर्गन पाइप में खुले या बंद ऑर्गन पाइप के अंदर जो आवृत्ति की सामान्य विधाएँ हैं उसके बारे में हमने जानकारी प्राप्त कर ली थी। मतलब हमने organ closed organ and open organ pipe के अंदर जो मोड्स ऑफ वाइब्रेशंस हैं उनका हमने अध्ययन कर लिया था। आज हम इसी चैप्टर के अंदर एक नई चीज़ करेंगे, वो है क्लैडिनी फिगर्स। तो क्लैडिनी जो था वो एक एमिनेंट फिजिसिस्ट थे और साथ ही साथ म्यूजिशियन भी थे और उनको अकॉस्टिक्स में काफ़ी उन्होंने रिसर्च वर्क किया था और उन्होंने प्लेट्स पे एक्चुअल में वाइब्रेशंस ऑफ प्लेट्स पे काफ़ी उन्होंने अध्ययन किया था और उन्होंने कुछ जानकारियाँ प्राप्त की, कुछ पर्टिकुलर फिगर्स के बारे में उनको पता चला जिसका नाम बाद में क्लैडिनी फिगर्स रखा गया था। तो ये क्लैडिनी फिगर्स हैं क्या और कैसे बनते हैं ये आपको इसमें हम पढ़ेंगे। तो पहले ये क्लैडिनी फिगर्स कैसे बनते हैं एक बार मैं पर्टिकुलरली आपको प्रॉपर, मैंने हालाँकि यहाँ पर एक डायग्राम में शो कर रखा है, लेकिन फिर भी जो एक्चुअल में जो एक्सपेरिमेंटल पार्ट था किस तरीके से किया गया था वो आपको एक बार उसकी फ़ोटो दिखाती हूँ, फिर हम इसको आ, समझेंगे कि क्लैडिनी फिगर्स कैसे बनाए थे। ये देखिए, ये क्लैडिनी ने एक प्लेट ले रखी है और उसके ऊपर कुछ रेत डली हुई है और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है जैसे वायलिन के अंदर जो हम बजाते हैं वो वो दे रखा है और उसने किनारों पर हाथ लगा रखा है। और ये जो फिगर्स जो बन, बना हुआ है, ये जो फिगर बना हुआ है इसको हम क्लैडिनी फिगर कहते हैं। अब ये कैसे बना इसके लिए हम एक बार अध्ययन कर लेते हैं इसका। तो क्लैडिनी ने विभिन्न परिस्थितियों में प्लेटों के कंपन का अध्ययन किया। उसने किसी धातु एवं कांच की प्लेट को उसके केंद्र पर एक ऊर्ध्वाधर छड़ पर रखा। आपने चित्र में देख ही लिया था कि एक ऊर्ध्वाधर छड़ के ऊपर एक प्लेट को उसने रख लिया। ये प्लेट धातु की भी हो सकती है और कांच की भी हो सकती है। इस प्रकार प्लेट का, अच्छा उसने छड़ के ऊपर रखा तो ये जो प्लेट का जो बीच का बिंदु है वो हमारा क्या बन जाता है, निस्पंद बन जाता है।
तो ये वाला जो हिस्सा है ये हमारा निस्पंद बन गया, ठीक है। प्लेट के ऊपर बारीक बालू रेत एक समान रूप से बिछाकर बिछाकर उसने प्लेट के एक किनारे एन को चित्र में दिखाए अनुसार मजबूती से दो उंगलियों के बीच दबाया। अब देखिए, आपको वापस से वही चित्र दिखाती हूँ। उसने क्या करा, उसने एक स्टैंड के ऊपर एक मेटल की प्लेट रखी और उसने एक तरफ से दो बालू रेत डाल दी उस पर और फिर उसने दो किनारों, दो उंगलियों से उसको एक किनारे को दबा दिया। यह बिंदु भी निस्पंद होगा। तो जहां उसने उंगलियां लगाई वो भी क्या हो गया, वो भी हिस्सा एक नोड बन गया। अब प्लेट के किनारे के बिंदु एम पर बो चलाया गया। तो अब उसने क्या करा, एक किनारे पर लेकर उसने बो चलाया। आपको फिर दिखाती हूँ चित्र के अंदर कि उसने बो किस तरीके से चलाया। तो एक किनारा जो एम है उस पर किनारे पर उसने बो चलाना शुरू कर दिया। अब बो चलाने पर यह बिंदु प्रस्पंद बन जाता है। अब ये क्या होता है, जहां पर बो चलाया गया है, ये इसके अंदर थ्री डी के कारण ज़्यादा अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा कि इसके अंदर जहां जिस जगह पर बो चलाते हैं वो बिंदु क्या बन जाता है, वो हमारा प्रस्पंद बन जाता है, ठीक है, एंटी नोड बन जाता है, मतलब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट वाली एम्पलीट्यूड वाला पोजीशन बन जाती है। कुछ समय में प्लेट पर सम्मित, अब ये क्या होता है, ये बो को बार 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 चलाते रहे चलाते रहे, कुछ समय बाद एक अनुनाद की स्थिति, रेजोनेंस की स्थिति प्रोड्यूस हो जाती है और एक विशेष प्रकार की सिमेट्रिकल फिगर हमारे को बन जाता है। यह आकृति प्लेटों पर अप्रगामी तरंगों द्वारा बनी निस्पंद रेखाओं को प्रदर्शित करता है। तो अब इसमें जो ये फिगर, पर्टिकुलर फिगर बनता है, उस फिगर में क्या होता है, इस फिगर में जहां जहां पर एक लाइंस दिखाई देती हैं, वो लाइंस कौन सी हैं, वो लाइंस है नोडल लाइंस। नोडल लाइंस का मतलब कि जहां पर अप्रगामी तरंगों का न्यूनतम विस्थापन हो, जहां नोड्स हैं उनका जो, उनको अगर ज्वाइन अप करें तो जो लाइंस बनेंगे वो हमारी नोडल लाइंस है। इसी प्रकार यदि प्लेट को अन्य बिंदुओं पर पकड़ा जाए और गज को, गज मतलब बो को अन्य बिंदुओं पर चलाया जाए तो प्लेट पर बालू रेत द्वारा बनी आकृति का स्वरूप बदल जाता है। अब एक बार हमने यहाँ पर बजा दिया, दूसरी बार हमने इस जगह से बजाया, तो हमारी जो इसके ऊपर बालू रेत की जो आकृतियां हैं जिसमें नोडल लाइंस बन रही थी वो हमारी अलग-अलग प्रकार से दिखाई आपको देने लग जाती है। तो ये जो कंपन के कारण प्लेट में एक विशेष प्रकार की आकृति का जो बनना है, इस आकृति को क्लैडिनी फिगर्स कहते हैं।
एक बार आपको क्लैडनी फिगर्स का एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये वही प्लेट है और इसके ऊपर हमने क्या करा है, सेंटर में इसको किसी एक पर माउंट कर दिया और इस पर बालू रेत छिड़की हुई है। अब इसको बो की सहायता से बजाया जाता है। ये देखिए, ये देखिए। तो जैसे ही अनुनाद की स्थिति उत्पन्न हुई वैसे ही क्या हुआ, ये देखिए, फिर से देखिए। तो इसके अंदर अब आप देखिए, इसमें हमारे क्या आ रहा है, ये जो लाइन फॉर्मेशन है ये हमारी सभी नोडल लाइंस हैं और ये हमने एक पर्टिकुलर जगह से बनाया, तो ये इसलिए इस प्रकार के आपको क्लैडिनी फिगर्स मिल गए। अब इसी के अंदर अगर हम दूसरा कोई क्लैडिनी फिगर देखना चाहते हैं तो देखिए, ये देखिए, ये अब इसने दूसरी जगह से बचान बजाना शुरू करा है, तो दूसरे टाइप के फिगर्स आपको अवेलेबल हो गए। तो ये कुछ क्लैडनी फिगर्स का फॉर्म है। इसमें ये आप अगर चाहें तो विकिपीडिया पे और अच्छे से देख सकते हैं। बहुत सारे अलग-अलग प्रकार जगह से जब बो को बजाया जाता है तो हर बार आपको एक नए फिगर्स मिलते हैं और इन सभी फिगर्स को हम क्लैडिनी फिगर्स कहते हैं। देखिए एक और दिखा देती हूँ, इन्होंने अब की बार ट्रायंगल पे लगाया है, तो ट्रायंगल पे ये देखिए, ये अलग तरीके के क्लैडनी फिगर्स आपको मिल गए। तो ये जो अलग-अलग तरीके के, ये जो था ये वाइब्रेशंस ऑफ अ प्लेट को दर्शा रहा था और अनुनाद की स्थिति पर वाइब्रेशंस किस तरीके से एक जगह पर अलग-अलग जगह पर वाइब्रेशंस का जो इफेक्ट है वो प्लेट के अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग प्रकार का होता है, उसको प्रेजेंट करता है। और इन सभी के बारे में जो कंप्लीट अध्ययन किया था, डिटेल में बताया था, वो क्लैडिनी ने बताया था, इसलिए इन सभी को क्लैडिनी फिगर्स हम कहते हैं। और ये इम्पोर्टेंट क्यों है? प्लेटों के इस प्रकार कंपन करने से बनी आकृतियों को क्लैडिनी की आकृतियां कहा जाता है। इन आकृतियों का उपयोग वाद्य यंत्रों की रचना में किया जाता है। तो बेसिकली ये जो आकृतियां हैं इसके अंदर इसकी सहायता से किसी वाद्य यंत्र भाई बेसिकली ये सारा जो साउंड जो था वो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के डेवलपमेंट से रिलेटेड था। तो जैसे गिटार है, सितार, गिटार है, वायलिन है, अलग-अलग जो भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि बो की सहायता से बजाए जाते हैं या स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं, उन सभी के का प्रॉपर वो म्यूज़िक दे पाए, उनसे हम प्रॉपर म्यूज़िक जनरेट कर पाए, उसके लिए इसका अध्ययन करा था। और ये बहुत क्लैडनी फिगर्स इसमें बहुत सहायक रहे थे। अच्छा, ये क्लैडनी फिगर्स ऐसा नहीं है कि केवल स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट में दिखाई देते हैं, ये तनुपट, डायफ्राम अथवा मेम्ब्रेन्स वाली झिल्लियों को भी कंपित करा के क्लैडनी की आकृति बनाई जा सकती है। जैसे आपके पास कुछ इंस्ट्रूमेंट्स ऐसे होते हैं जिनके ऊपर एक मेम्ब्रेन लगी होती है, जैसे आपका तबला है, बोंगो है, उसके अंदर आपके ऊपर एक मेम्ब्रेन लगी हुई होती है जिसके वाइब्रेशन से आपको म्यूज़िक प्रोड्यूस होता है, तो वो है। इसके अलावा डायफ्राम वाले कौन से, जैसे हारमोनियम है जिसके अंदर आपके डायफ्राम दिया हुआ है, वो इंक्रीज डिक्रीज करने पर उसके साउंड प्रोड्यूस होती है, उसमें भी क्लैडनी फिगर्स बनते हैं। तो इनका भी अलग-अलग तनुपट को विभिन्न स्थानों पर भारित करके निस्पंद रेखाओं की स्थितियों को बदला जा सकता है। अगर आपको थोड़ा बहुत हारमोनियम के बारे में जानकारी है तो आपको ध्यान होगा आगे उसके अंदर तीन चार नॉब्स लगे हुए होते हैं, वो नॉब्स को आप आ, कम ज़्यादा करके आ, उसकी ध्वनि जो है वो बदल सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये हमारे अच्छा तबला है, ये मेम्ब्रेन वाले जो है इनके अंदर भी आप अलग-अलग जगह से, भाई आपने देखा होगा तबले जो तबला बजाने वाले होते हैं वो उसके अंदर साइड में स्ट्रिंग्स लगी होती है, उनके अंदर वो लकड़ी के गुटके से होते हैं, उनको ऊपर नीचे एडजस्ट करके प्रॉपर साउंड निकलवा पाते हैं। तो ये सारे एडजस्टमेंट से आपके क्लैडनी फिगर्स चेंज होते रहते हैं। तो इस तरीके से क्लैडनी फिगर्स इसलिए इतने इम्पोर्टेंट है। तो बेसिकली ये फिगर्स जो है आपको एक प्रॉपर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनाने में और उससे प्रॉपर साउंड जनरेट करने में हेल्प करते हैं। अब इसके अंदर हम एक नई चीज़ पढ़ेंगे, वो है वाइब्रेशंस ऑफ अ ड्रम। कोई अगर आपके पास ड्रम है तो उसके अंदर जो वाइब्रेशंस प्रोड्यूस हो रहे हैं उसका अगर हम अध्ययन करना चाहें तो ये एक्चुअल में जो एक्सपेरिमेंट है ये लैब एक्सपेरिमेंट है, उसको कैसे कंडक्ट किया गया है हम उसके बारे में अध्ययन करेंगे।
तो इसके अंदर देखिए चार पाँच इंच व्यास का एक ड्रम होगा, धातु का ड्रम होता है, जिसके हैंडल एच से उसको गोल गोल घुमाया जा सकता है। और ये एन की सहायता से यहाँ पर ये ऐसे क्लैंप नहीं करा हुआ, बस ये इजीली घूम सकता है इसके अंदर। तो इसके अंदर इजीली घूम जरूर सकता है ये, लेकिन आ, मतलब इसके इससे अटैच ज़रूर है, लेकिन ये घूम सकता है इजीली इस हैंडल की सहायता से। अगर आप इसके आगे देखें तो इस पर क्या होता है कि इसमें पूरे इसमें एक काजल मतलब ब्लैक कलर का एक पेपर, कार्बन पेपर इसके ऊपर चिपका हुआ होता है, ठीक है। उसको हम आ, वो जो ब्लैक का जो अपना कार्बन पेपर होता है वो चिपका रखा है हमने इसके ऊपर। अब इसके आगे अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर एक ट्यूनिंग फोक लगा हुआ है। इस ट्यूनिंग फोक के एक सिरे से एक पतली सी एक नोक निकली हुई होती है जो इस ड्रम के ऊपर ड्रम के ऊपर अटैच्ड होती है। अटैच तो क्या होती है, वो उसके ऊपर स्लाइड करती है, ठीक है। अच्छा, वाइब्रेशंस अगर आप ट्यूनिंग फोक के जो नॉन वाइब्रेटिंग एंड है उसको अगर हम देखें तो वो एक बैटरी से कनेक्टेड होता है थ्रू अ कॉइल, ठीक है। और साथ ही साथ पीछे वाला जो हिस्सा है वो उसका एक ट्रांसफार्मर या इंडक्शन कॉइल से जुड़ा हुआ है, जिसके एक सिरे पर तो आपकी सेकेंडरी कॉइल है और एक सिरे पर प्राइमरी कॉइल है। तो जो प्राइमरी कॉइल है उससे अगर आप देखेंगे तो एक पेंडुलम लगा हुआ है और ये पेंडुलम जो है वो अभी मैंने ऑसिलेटिंग पोजीशन में दिखाया है। उसके आगे आपको एक ओपन क्यूब क्यूबिकल दिखाई दे रहा है जिसके अंदर मैंने लिख रखा है एच जी, मरकरी लिखा हुआ है, है ना। और ये भी आपका एक बैटरी से कनेक्टेड है। तो कुछ इस तरीके का सिस्टम हमने बना रखा है। अब इसको प्रॉपर वे में हम एक बार पढ़ लेते हैं कि एक चार पाँच इंच व्यास का एक धातु का ड्रम होता है जिसे हैंडल एच की सहायता से एन के ऊपर नीचे घुमाया जा सकता है। ड्रम के ऊपर काजल पुता कागज चिपका रहता है। जिस स्वरित द्विभुज की आवृत्ति ज्ञात करनी है उसकी एक भुजा पर एक नुकीली पत्ती टी लगा देते हैं तथा स्वरित्र को किसी स्टैंड से।
इस प्रकार कसते हैं कि पत्ती टी का नुकीला सिरा ड्रम डी पर लिपटे हुए कागज को ठीक से स्पर्श करता रहे। ठीक है, ये सारी चीजें मैंने बताई दी। इसके बाद एक प्रेरण कुंडली, एक इंडक्शन कॉइल होती है, उसकी जो सेकेंडरी कॉइल है उसका, उसका एक सिरा आपके ट्यूनिंग फोर्क से जुड़ा हुआ होता है और दूसरा उसका सिरा जो है वो ड्रम से जुड़ा हुआ होता है। ये देख लीजिए, ये ड्रम से जुड़ा हुआ है, इसका दूसरा सिरा ड्रम से जुड़ा हुआ है। प्रेरण कुंडली की प्राथमिक कुंडली यानी प्राइमरी कॉइल जो है इस इंडक्शन कॉइल की, वो एक सेल की सहायता से एक सेकंड लोलक, अब सेकंड लोलक क्या होता है, ये पेंडुलम से जुड़ी रहती है, ये सेकंड्स पेंडुलम है, जिसका सेकंड्स पेंडुलम उसको कहते हैं जिसका टाइम पीरियड टू सेकंड्स होता है। <clears throat> और साथ ही साथ वो एक पारे की प्याली यानी एक प्याली ले रखी है जिसके अंदर मरकरी भरा हुआ है, उससे जुड़ा रहता है। सेकंड लोलक इस प्रकार व्यवस्थित होता है कि उसका गोलक दोलन करते समय प्रत्येक दोलन में दो बार प्याली से भरे पारे की सतह को स्पर्श करता है। तो हम क्या करते हैं, पेंडुलम को इस प्रकार से एडजस्ट करते हैं कि वो ऑसिलेट करते हुए दो बार, एक बार आते हुए एक बार जाते हुए दो बार मरकरी को टच करता है। ठीक है, तो जैसे ही वो मरकरी को टच करता है तो हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाता है। कंप्लीट होते ही क्या होता है, प्राइमरी कॉइल में करंट फ्लो शुरू हो जाता है और इस करंट फ्लो के कारण इंडक्शन होता है, प्रेरण होता है और नित्य कुंडली में एक प्रबल धारा प्रेरित होती है और एक हाई करंट उसके अंदर फ्लो होता है सेकेंडरी कॉइल में। अब सेकेंडरी कॉइल में जैसे ही करंट फ्लो होगा तो वो करंट क्या होगा, यहाँ पर ये जो सर्किट बना हुआ है इसके अंदर करंट फ्लो होता है, तो ये जो नुकीली नोक जो है ये कार्बन ब्लैक के ऊपर, ये पेपर के ऊपर टच कर रही है, यहीं पर ही कांटेक्ट होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, स्पार्किंग होती है। स्पार्किंग के कारण यहाँ का जो पेपर है उसका कुछ हिस्सा जहाँ जहाँ से टच हो रहा होता है वहाँ से जल जाता है। तो इस इससे ड्रम डी तथा स्वरित्र की भुजा के बीच चिंगारी उत्पन्न होती है और वहाँ पर कागज़ थोड़ा सा जल जाता है। ड्रम को हैंडल से घुमाते हैं और साथ ही साथ सेकंड लोलक व स्वरित्र को भी कंपित करते हैं। तो ये सारी चीज़ें एक साथ करते हैं कि इधर तो हम हैंडल से ड्रम को गोल गोल घुमाते हैं और इधर ट्यूनिंग फोर्क को वाइब्रेट करते हैं और सेकंड लोलक को भी वाइब्रेट कर दे, ऑसिलेट करके छोड़ देते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी एक साथ होने लगती हैं। तो उसके फलस्वरूप क्या होता है, जब हम बाद में खोल के देखते हैं तो जो कागज़ पुता हुआ, जो हमारा काजल पुता हुआ जो कागज़ है वो हमारा क्या है, उसके ऊपर एक वेव फॉर्म बन जाता है, तरंगाकृति बन जाती है।
चूँकि जो पेंडुलम है उसका टाइम पीरियड हमने पहले ही कहा था टू सेकंड्स है, तो वह दो सेकंड में एक दोलन करता है, अतः एक सेकंड पश्चात कागज पर जले बिंदुओं के चिन्ह बनते चले जाते हैं, क्योंकि एक दो सेकंड में वो दो बार टच करता है तो हर वन सेकंड पर जले हुए के निशान बनते चले जाते हैं। ठीक है, कागज को ड्रम से उतार कर फैला लेते हैं। ये देखिए, ये बाहर निकाला हुआ है मैंने, कुछ इस तरीके से उसको निकाल के सीधा कर लेते हैं। और जहाँ जहाँ जले हुए बिंदुओं के जो निशान होते हैं उनके उनको क्या करते हैं, माइक्रोस्कोप की सहायता से दो क्रमागत जले बिंदुओं के मध्य तरंगों की संख्या को गिन लेते हैं। तो एक जो जला हुआ बिंदु दिखा दिखाई दे रहा है और दूसरा जो जला हुआ बिंदु दिखाई दे रहा है, जैसे मान लो यहाँ पर एक जला हुआ बिंदु है और एक फिर यहाँ पर है, तो इनके बीच में कितनी वेव फॉर्म्स आई उनको हम काउंट कर लेते हैं। चूँकि दो, दो जले हुए क्रमागत बिंदुओं के बीच समय अंतराल एक सेकंड है, हमें पता है दो जले हुए बिंदु जो है वो एक सेकंड के अंदर आए थे, अतः उनके बीच तरंगों की संख्या ही स्वरित्र द्विभुज की आवृत्ति है। तो इस जो बीच में, इनके बीच में जो जितनी वेव्स आती हैं वही हमारी क्या कहलाती है, वो हमारी इस ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी कहलाती है। तो बेसिकली वाइब्रेशंस ऑफ ड्रम को हम यूज़ करके हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे frequency of a tuning fork ज्ञात करते हैं। तो ये एक लैब मेथड है जिससे हम ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये आपने अप्रगामी तरंगों के बारे में सब कुछ अध्ययन, जो हमारे अकॉस्टिक से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनका अध्ययन किया। ये सारी चीज़ें हमारे साउंड म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट में बहुत ज़्यादा काम में आती है, इन सभी की नॉलेज। आज अब हम इस इसी चैप्टर में एक चीज़ और दे रखी है, वो है, वैसे वो अलग ही चैप्टर है लेकिन वो इसी के अंदर इंक्लूडेड है, वो है हमारा अल्ट्रासोनिक्स। क्योंकि अभी तक हम जो चीज़ें सब चीज़ें अध्ययन कर रहे हैं वो साउंड से ही रिलेटेड है, तो हमने नाम सुन रखा है बहुत ज़्यादा अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासोनिक्स। तो अल्ट्रासोनिक्स क्या होती हैं, कैसे बनती हैं और उनके क्या उपयोग हैं, हम नेक्स्ट लेक्चर में इन सब चीज़ों के बारे में अध्ययन करेंगे। इसी चैप्टर का ही हिस्सा है और इसी यूनिट का ही हिस्सा है। अगर हम देखें जाए तो ये छोटे-छोटे से चैप्टर हैं, लेकिन चार चैप्टर्स हैं। तो चौथा चैप्टर जो हम पढ़ेंगे यहाँ पे वो है हमारा अल्ट्रासोनिक। Thank you.